Jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप Jharkhand के किस जिले से news को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। Jharkhand में देशव्यापी हड़ताल का असर, सीटू सहित 11 ट्रेड यूनियनों ने 28 और 29 मार्च यानी सोमवार और मंगलवार को देशव्यापी हड़ताल का आह्वान किया है। यह बंद केंद्र सरकार द्वारा किए जा रहे देश की संपदाओं की बिक्री, मजदूर विरोधी नीति, आंगनवाड़ी, सहिया, रसोईया और अन्य योजना के खिलाफ है। इसके अलावा कर्मियों को न्यूनतम मजदूरी छब्बीस हजार व सामाजिक सुरक्षा देने, पुरानी पेंशन योजना बहाल करने, निजीकरण पर रोक लगाने सहित अन्य मांगों को लेकर किया जा रहा है। इस देशव्यापी हड़ताल का असर Jharkhand में भी देखने को मिल रहा है। बता दें, एचईसी में विभिन्न श्रमिक संगठनों द्वारा हड़ताल के दौरान ड्यूटी पर जा रहे कर्मियों के संग मारपीट भी की गई। Jharkhand में लू। Jharkhand में 2 अप्रैल तक मौसम साफ रहेगा, लेकिन इस दौरान धूप अपना तेवर दिखाएगी। 29 मार्च से 31 मार्च तक राज्य के विभिन्न जिलों में लू चल सकती है। इसे लेकर मौसम विभाग ने अलर्ट जारी किया है। बच्चों और बुजुर्गों को धूप से बचने की सलाह दी गई है। मौसम केंद्र की ओर से कहा गया है कि लू से बच्चों और बुजुर्गों को ज़्यादा खतरा है। धूप में देर तक खड़ा रहने से बचने की सलाह दी गई है। मौसम विभाग ने 2 अप्रैल तक मौसम साफ रहने का पूर्वानुमान किया है। हड़ताल के बीच एचईसी में काम करने पहुंचे मजदूरों से मारपीट। एचईसी में मजदूर यूनियन की हड़ताल के बीच मारपीट की घटना हुई है। इसमें 5 मजदूर घायल हो गए हैं। सभी घायलों को पारस अस्पताल में भर्ती कराया गया, जिनका इलाज चल रहा है। दरअसल ट्रेड यूनियनों के राष्ट्रव्यापी हड़ताल के बावजूद कुछ कामगार अपने कार्य करने पहुंचे थे, लेकिन कई यूनियन के लोगों ने मजदूरों के साथ मारपीट करने लगे। इस मारपीट में 5 लोग घायल हो गए हैं, जिसके बाद उन्हें अस्पताल लाया गया। फिलहाल सभी का इलाज चल रहा है। वहीं मौके पर पुलिस भी पहुंच जांच में जुटी है। Jharkhand के 35,442 विद्यालय को भवन मरम्मत के लिए सरकार देगी अनुदान। राज्य के 35,442 सरकारी स्कूलों को 3 बरस में राज्य सरकार अपने मद से अनुदान देगी। विद्यालयों को चरणबद्ध तरीके से राशि देने का निर्णय लिया गया है। प्रथम चरण में 10,000 सरकारी स्कूलों का चयन किया जाएगा। एक विद्यालय को पचास हजार रुपये दिए जाएंगे। विद्यालय भवन के मरम्मत, आधारभूत संरचना को सुदृढ़ करने के लिए राशि दी जाएगी। सरकारी स्कूलों को समग्र शिक्षा के तहत भारत सरकार द्वारा दी जाने वाली राशि पर्याप्त नहीं थी। इसे देखते हुए राज्य सरकार ने भी स्कूलों को अनुदान देने का निर्णय लिया है। इस योजना के लिए वित्तीय वर्ष 2022-23 के लिए बजट में 50 करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया। स्कूलों के चयन को लेकर स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग द्वारा दिशा निर्देश भेज दिया गया है।
Jharkhand उपभोक्ता संरक्षण आयोग को नहीं मिला अध्यक्ष। राज्य उपभोक्ता संरक्षण आयोग का पद एक बार फिर खाली रह गया। इस पद के लिए खाद्य आपूर्ति विभाग की ओर से नियुक्ति को लेकर चौथी बार 12 मार्च को आवेदन आमंत्रित किया गया था। हाई कोर्ट के रिटायर्ड जस्टिस से इस पद के लिए आवेदन मांगा गया था। अंतिम तिथि 22 मार्च निर्धारित की गई थी, लेकिन किसी रिटायर्ड जस्टिस ने इस पद के लिए इच्छा नहीं जताई। राज्य उपभोक्ता संरक्षण आयोग के अध्यक्ष जस्टिस तपेन सेन का कार्यकाल समाप्त होने के बाद से ही 2 दिसंबर 2020 से पद रिक्त पड़ा है। मुख्यमंत्री मेधा छात्रवृत्ति योजना शुरू। Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने राज्य के मेधावी छात्रों को बढ़ावा देने के लिए मेधा छात्रवृत्ति योजना की शुरुआत की है। इस योजना के तहत राज्य में हर साल पाँच हज़ार बच्चों को छात्रवृत्ति दी जाएगी। सरकार की योजना के अनुसार आगामी चार सालों में करीब बीस हज़ार बच्चों को इस योजना का लाभ मिलेगा। इस मद में सरकार को सालाना चौबीस करोड़ रुपए खर्च करने होंगे। सबसे बड़ी बात यह है कि सरकार ने मेधावी छात्रों को छात्रवृत्ति देने के लिए पात्रता मापदंड निर्धारित किए हैं। लाभ पाने वाले विद्यार्थियों को इस चयन प्रक्रिया से गुजरना होगा। मुख्यमंत्री मेधा छात्रवृत्ति के लिए हर जिले से 400 विद्यार्थी चुने जाएंगे। छात्रवृत्ति योजना के तहत हर वर्ष राज्य भर से 5000 विद्यार्थी का चयन किया जाएगा। वर्ष 2022-23 से छात्रवृत्ति योजना शुरू होगी। परीक्षा में सफल विद्यार्थियों को कक्षा नौ से बारहवीं तक के लिए प्रति वर्ष बारह हजार रुपये छात्रवृत्ति दी जाएगी। ऐसे में चौथे साल से प्रति वर्ष बीस हजार विद्यार्थियों को छात्रवृत्ति मिलने लगेगी। बता दें, छात्रवृत्ति के तहत हर जिले से चयनित होने वाले विद्यार्थियों की संख्या निर्धारित कर दी गई है। एक जिला से अधिकतम 400 बच्चों का चयन होगा। परीक्षा में चयन के लिए कट ऑफ मार्क्स साठ फीसदी निर्धारित किया गया है। सभी खंड में न्यूनतम चालीस फीसदी अंक लाना अनिवार्य होगा। पोस्ट मैट्रिक छात्रवृत्ति के लिए आवेदन की तिथि बढ़ी। Jharkhand के अनुसूचित जाति व जनजाति, अल्पसंख्यक एवं पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग ने ई कल्याण पोर्टल पर पोस्ट मैट्रिक छात्रवृत्ति के लिए आवेदन करने एवं सत्यापन के लिए अवधि बढ़ा दी है। अब 30 मार्च तक छात्रवृत्ति के लिए आवेदन किया जा सकेगा। Jharkhand एवं राज्य के बाहर मान्यता प्राप्त संस्थाओं में पोस्ट मैट्रिक अध्ययनरत छात्र छात्राएं पोस्ट शैक्षणिक सत्र 2021-22 छात्रवृत्ति के लिए ऑनलाइन आवेदन ई कल्याण पोर्टल पर 30 मार्च तक अपना आवेदन कर सकेंगे। आरएसएस का हिंदू नववर्ष धूमधाम से मनाने की तैयारी। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ आरएसएस के स्वयंसेवक इस बार हिंदू नववर्ष का उत्सव उत्साह से मनाने की तैयारी कर रहे हैं। कोरोना संक्रमण के कारण पिछले दो वर्ष प्रतिपदा के दिन सामूहिक कार्यक्रम का आयोजन नहीं हो पाया। इस बार परिस्थिति अनुकूल होने के कारण पूर्व गणवेश में मैदानों में सार्वजनिक कार्यक्रम करने का निर्णय लिया गया है। दो अप्रैल को हिंदू नववर्ष है, उस दिन से विक्रम संवत दो हज़ार उनासी प्रारंभ हो जाएगा।
Jharkhand में सुलग रहे जंगल, वन जीवों पर आफत। Jharkhand के जंगलों में लगी आग दिन ब दिन भीषण होती जा रही है। गर्मी शुरू होते ही राज्य के अलग अलग इलाके में जंगल सुलगने लगे हैं। हजारीबाग, कोडरमा और लोहरदगा में जंगलों में आग लगने से पेड़ पौधों को तो नुकसान हो ही रहा है, वन जीवों के लिए यह किसी बड़ी आफत से कम नहीं। बता दें 400 हेक्टेयर से अधिक इलाके में यह आग फैली है। वन विभाग के अनुसार जंगल में महुआ चुनने वाले ही आग लगा रहे हैं। विभाग इसे बुझाने की पूरी कोशिश में लगा है। कोडरमा के सतगावां क्षेत्र में कई पहाड़ियों में आग लगी हुई है। एचईसी में सिर्फ एक दिन की हड़ताल। एचईसी में सोमवार को उत्पादन कार्य प्रभावित रहेगा। कंपनी में यह हड़ताल सिर्फ एक दिन के लिए होगा। इसको सफल बनाने के लिए श्रमिक संगठन कर्मियों को प्लांट में जाने से रोकेंगे। वहीं कई दिनों तक यूनियनों ने कामगारों के बीच जाकर हड़ताल में सहयोग करने के लिए संपर्क अभियान चलाया था। हड़ताल होने से एचईसी को नुकसान होगा, क्योंकि मार्च महीने के अंत तक कई वर्क ऑर्डर को पूरा करना है। कई वर्क ऑर्डर अपने अंतिम चरण में हैं। पेट्रोल डीजल के मूल्यों में फिर उछाल। पेट्रोल और डीजल के मूल्यों में बेतहाशा हो रही वृद्धि से फिलहाल आम आदमी को राहत मिलने की उम्मीद नहीं दिखाई दे रही है। इनकी कीमतों में लगातार वृद्धि जारी है। आज सप्ताह के पहले दिन भी पेट्रोल उत्पादों की कीमतों में बढ़ोतरी हुई। आज सोमवार 28 मार्च के लिए सरकारी तेल कंपनियों ने पेट्रोल और डीजल के नए रेट जारी कर दिए हैं। राजधानी Ranchi में इनकी कीमतों में क्रमशः इकतीस और छत्तीस पैसे प्रति लीटर की वृद्धि हुई। इस प्रकार सात दिनों के अंतराल में आज छठी बार पेट्रोल और डीजल के दाम बढ़े हैं। भारतीय वायुसेना में निकली वैकेंसी। भारतीय वायुसेना ग्रुप सी सिविलियन पदों पर सीधी भर्ती के लिए एक रिक्त की अधिसूचना जारी की है। योग्य उम्मीदवार इन रिक्तियों के लिए संबंधित वायुसेना स्टेशनों और इकाइयों के माध्यम से अपना आवेदन जमा कर सकते हैं। रिक्तियां इस प्रकार हैं: एक एच के एस पद, एक कुक पद, एक बढ़ई पद और एक एम टी एस के पद हैं। इन पदों के लिए आयु सीमा 18 से 25 वर्ष है। इसमें ओबीसी के लिए तीन साल, एससी एसटी के लिए पाँच और ईएसएम उम्मीदवारों के लिए 10 साल की छूट है। अधिक जानकारी और आवेदन पत्र के लिए रोजगार समाचार का 26 मार्च अप्रैल का एक संस्करण देखें। केंद्रीय विद्यालय में कक्षा एक में एडमिशन के लिए उम्र सीमा छः बरस। केंद्रीय विद्यालय संगठन ने कक्षा एक के लिए केवी प्रवेश आयु मानदंड में बदलाव के पीछे तर्क दिया है कि उसने केंद्र सरकार के फैसले को लागू किया है। केंद्रीय विद्यालय संगठन ने कहा है कि 2022-23 के लिए कक्षा एक के लिए केवी प्रवेश आयु पाँच साल की जगह छः साल किया गया है। केंद्रीय विद्यालय कक्षा एक में प्रवेश पाने वाले बच्चे के लिए न्यूनतम आयु को राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुरूप निर्धारित किया गया है। केवीए द्वारा यह शर्त दिया गया है कि कक्षा एक के लिए केवी प्रवेश आयु मानदंड में परिवर्तन राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुरूप है, जो शैक्षणिक और पाठ्यचर्या पुनर्गठन की एक नई योजना का प्रस्ताव करता है।
गर्मी की छुट्टी में स्कूलों में होगा ओलंपियाड। प्रतियोगिता परीक्षाओं में दिलचस्पी रखने वाले सरकारी स्कूलों के छात्र छात्राओं के लिए अच्छी खबर है। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में आने वाले गर्मी की छुट्टी में ओलंपियाड का आयोजन किया जाएगा। इसमें इन स्कूलों में पढ़ने वाले नौवीं से बारहवीं कक्षा के विद्यार्थी भाग ले सकेंगे। पहले ओलंपियाड की परीक्षा जिला स्तर पर होगी और उसके बाद राज्य स्तरीय प्रतियोगिता का आयोजन किया जाएगा। राष्ट्रीय प्रतियोगिता परीक्षा में अव्वल आने वाले छात्र छात्रा राज्य सरकार सम्मानित करेगी। इसके लिए Jharkhand शैक्षणिक अनुसंधान व प्रशिक्षण परिषद ने सभी जिलों को निर्देश दे दिया है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.